हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Suraj Patel education में आप सभी दोस्तों का तहे दिल से स्वागत है। दोस्तों मैंने कल के दिन ये वीडियो बनाया था। ये वीडियो बनाने का मकसद, जितने भी स्टूडेंट मेरे से पूछ रहे थे कि सर रिजल्ट कब आने वाला है, हमने एग्जाम दे दिया है, चाहे वो एफ वाई हो, एस वाई हो, टी वाई हो, M Com part 1 part 2, M A part 1 part 2, इन सभी स्टूडेंट को इंतजार है कि हमने एग्जाम दे दिया है लेकिन हमारा रिजल्ट कब आने वाला है। ठीक है, तो जिसके रिलेटेड वीडियो बनाया था उसमें से कुछ स्टूडेंट ने दोस्तों कमेंट किया था। अब कमेंट क्या किया था दोस्तों वो भी मैं आप लोगों को बता दूं। तो दोस्तों ये रहा कमेंट। जैसे कि मैंने आप लोगों को हमेशा बोलता हूं कि दोस्तों मैं आप लोगों के सभी के कमेंट रीड करता हूं, भले रिप्लाई कुछ के देता हूं कुछ के नहीं दे पाता हूं। दोस्तों अभी कमेंट में क्या था दोस्तों, ये जयेश करके कोई है, I don't know कौन है, उन्होंने बोला फेक न्यूज don't deliver. ठीक है भाई, फेक न्यूज, ठीक है। अब मैं आपको पूरा बताऊंगा। पहली बात तो ना, कुछ ऐसे लोग होते हैं जो आधा ज्ञान लेते हैं और वो आधा ज्ञान किसी का भी मतलब का नहीं होता है। कहने का मतलब आधा वीडियो देख के कुछ भी बोल देते हो यार। तो पहली बात तो वीडियो पूरा देखो। अब जो मैं ये वीडियो बना रहा हूँ पूरा देखना, फिर बताना वो फेक न्यूज है कि क्या है जो मैंने कल का वीडियो डाला था। ठीक है, पहले देख लीजिए, पूरा देखिए। दूसरा एक खान करके है, इन्होंने बोला है रॉन्ग न्यूज। फिर उसके बाद शाहिद ने पूछा है कि इतना लेट हाफ ईयर का अगर मतलब रिजल्ट आएगा तो मतलब हम क्या पागल है, हमारा एग्जाम, मतलब ये तो इनकी क्वेरी है। इनका कहने का मतलब एकदम सिंपल है कि भाई कि हमारा मतलब लेट रिजल्ट आएगा तो हम मतलब पागल बन के बैठे हैं क्या, हम हम आगे का एग्जाम कैसे देंगे, क्या करेंगे। तो ये साइड का कोई प्रॉब्लम नहीं, इन्होंने अपनी एक क्वेरी पूछी जिसको मैं इस वीडियो में सॉल्व भी करूंगा। ठीक है, फिर मयूरी ने पूछा हुआ है कि इतना लेट होगा पार्ट 2 का तो एग्जाम हम कब देंगे, मतलब इनका इनका भी एक क्वेरी है कि हम पार्ट 2 का एग्जाम कब देंगे। फिर नरेश ने पूछा है thank you so much sir, उन्होंने मतलब एक उनको ये इन्फॉर्मेशन जेन्युइन लगा और उन्होंने उस चीज को लेके thank you बोला है। तो नरेश आपको भी thank you so much, most welcome. तो चलिए दोस्तों इन सभी के क्वेरी को सॉल्व किया जाए। ठीक है दोस्तों, तो हम बहुत प्यार से पहली बात और एक चीज बता दूं, और एक चीज बता दूं कि पहली बात आप लोगों के दिल में है कि रिजल्ट आया है कि नहीं आया है। तो दोस्तों चल के मैं आप लोगों को पहले वो दिखा दूं। ये देखिए दोस्तों, रिजल्ट नहीं आया हुआ है, जो आया हुआ है वो सेमेस्टर पैटर्न का है। अब बात कर लेते हैं एडमिशन को लेके। तो दोस्तों अभी तक एनुअल पैटर्न का एडमिशन नहीं चालू है, सेमेस्टर पैटर्न का एडमिशन चालू है, जिसके रिलेटेड मैंने ऑलरेडी वीडियो भी बना दिया है। अब जो इन्हों को लग रहा है कि यार फेक न्यूज है, तो पहली बात ना बहुत अच्छे से अब इस वीडियो को देखना, ठीक है। आधा अधूरा देख के फिर कमेंट करोगे तो अच्छा नहीं है। मैं किसी को भी मतलब टेक वो नहीं करने वाला हूँ, पॉइंट आउट नहीं करने वाला हूँ। मैं ये वीडियो बनाने का मकसद अपने आप को सफाई देना नहीं है, मैं सही वीडियो देता हूँ ये बताना नहीं है। मैं ये वीडियो उनके लिए बना रहा हूँ जो गलत कमेंट कर रहे हैं, लेकिन उनसे ज्यादा उन स्टूडेंट के लिए बना रहा हूँ जो स्टूडेंट इनका कमेंट देख के निगेटिव हो जाएंगे। दोस्तों पहली बात तो मैं जो भी वीडियो आप लोगों के लिए बनाता हूं ना, सबका Mumbai University से पूरा इंफॉर्मेशन निकाल के ही वीडियो बनाता हूं। पहली बात बता देता हूं कि यूट्यूब पे वीडियो बनाने वाले दो तरीके के लोग होते हैं, दो तरीके के प्रोफेसर है दोस्तों। मैं पूरा एक्सप्लेन करूंगा, वीडियो को एंड तक देखना, आपकी क्वेरी 100% सोल्व करके जाऊंगा, नहीं सोल्व करके गया तो फिर कुछ कमेंट करना है तो कर देना। दोस्तों एक जो प्रोफेसर होते हैं वो अपने एक्सपीरियंस बेस पे बोलते हैं, जो बार-बार इसी रिलेटेड वीडियो बना रहे हैं। जैसे कि मेरे को 2 साल हो चुका है तो हमें काफी अच्छा खासा एक्सपीरियंस हो चुका है आइडियल को लेके, Mumbai University को लेके, जो है कि एक्सपीरियंस बेस पे हम बताते हैं। कुछ प्रोफेसर ऐसे होते हैं जिन जो Mumbai University से न्यूज कंफर्म करके बताते हैं। दोस्तों मैं जो आप लोगों के लिए वीडियो बनाता हूं, मैं ये दोनों चीज यूज करता हूं, क्योंकि मुझे एक्सपीरियंस भी काफी अच्छा खासा है Mumbai University को लेके, और मैं एमकॉम, एमए, सॉरी एमए बोल रहा हूं, M.Com Part 1, Part 2, TY, FY, SY के स्टूडेंट को टीच भी करता हूं, तो मुझे इसके रिलेटेड काफी अच्छा खासा नॉलेज है। तो पहली बात तो मैं आपको बता दिया कि मैं दोनों को यूज करता हूं, एक्सपीरियंस भी प्लस Mumbai University से कंफर्मेशन लेने के बाद भी। दोस्तों अब एक चीज बता देता हूं कि Mumbai University के पोर्टल पे जो भी न्यूज आता है Mumbai University के साइट पे, वो न्यूज हर एक प्रोफेसर रीड करके, ठीक है, रीड करके आप लोगों को दे सकता है। ये बहुत आसान और सिंपल तरीका है। लेकिन जब स्टूडेंट एक क्वेरी पूछता है, ठीक है, एक क्वेरी पूछता है, उस क्वेरी को सोल्व करना सबसे बड़ा डिफिकल्टी टास्क होता है। अब सोल्व वो दो तरीके से ही कर सकता है, या तो अपने एक्सपीरियंस बेस, या तो Mumbai University में पहचान हो तो उनसे इंफॉर्मेशन निकाल के आप लोगों तक डिलीवरी करना, ठीक है। अब दोस्तों जो स्टूडेंट ने मुझे रिजल्ट का पूछा था, मैंने वही काम किया कि यूनिवर्सिटी से इंफॉर्मेशन निकाला और आप लोगों को दिया। अब भी सर नहीं समझ में आया, फिर से एक बार बहुत अच्छे से समझा जो, जो हमारे दिमाग में घुस जाए। तो चलिए ध्यान देते यार। अब देखिए मैं आप लोगों को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करता हूं, आपको पूरी कहानी समझ में आ जाएगी, ये चीज का वादा रहा, ठीक है। दोस्तों एक पर्सन है, मतलब एक पर्सन कहने का मतलब कि एक स्टूडेंट है, भले आला आरा तेरा बन रहा है उसमें क्या हो गया, ठीक है। ये स्टूडेंट का नाम है मिस्टर ए, अब वो आप अपना नाम समझ सकते हो, ठीक है। अब इनका एग्जाम मैं अज्यूम कर रहा हूं M.Com Part 1, अगर आप टीवाई के हो तो 8 जून से चालू, चालू हुआ था एग्जाम। M.Com Part 1 के स्टूडेंट तो हो तो 10 जून से एग्जाम चालू हुआ था 2021, ठीक है। अब अज्यूम करते कि इस बंदे ने एग्जाम दिया था, M.Com Part 1 हो या पार्ट 2 हो, 4 सब्जेक्ट होता है। इस बंदे ने 4 में से 3 सब्जेक्ट का एग्जाम दे दिया है, एक सब्जेक्ट का एग्जाम बाकी है। क्यों बाकी है? साइक्लोन आ चुका था उनके वहां, इसके वजह से एग्जाम नहीं दे पाए, अब्सेंट थे, बीमार थे, कोई भी टेक्नोलॉजी प्रॉब्लम था जिसके वजह से उन्होंने एक सब्जेक्ट का एग्जाम नहीं दिया। दोस्तों आने वाले तारीख मतलब 6 जुलाई से 2021 में फिर से एग्जाम चालू हो रहा है और काफी स्टूडेंट इसमें भी एग्जाम देने वाले हैं, ठीक है। अच्छा, अब ये कौन सा बंदा है जो एग्जाम देगा? दोस्तों ये कोई और बंदा नहीं, ये बंदा भी कौन है? मिस्टर ए, मतलब यही बंदा है जो बंदे का एक पेपर छूट चुका था, वो बंदा 6 जून को एग्जाम देने वाले हैं। वैसे सभी स्टूडेंट 6 जून को एग्जाम देने वाले हैं। भाई आधा अधूरा वीडियो मत देखना, पूरा देखना। वीडियो को लाइक करना या डिसलाइक करना वो आपके ऊपर है, वीडियो पूरा देखना। अब दोस्तों अब मेरी बात सुनो, आप Mumbai University को बोल रहे हैं Mumbai University आइडियल, ए तू हमारा रिजल्ट दे रे बाबा, रिजल्ट दे। अब Mumbai University भी बोलेगा अरे रे बाबा मैं रिजल्ट नहीं दे सकता रे बाबा, रिजल्ट नहीं दे सकता, स्टूडेंट का एग्जाम बाकी है रे बाबा। अब आप लोगों के दिमाग में आएगा कि नहीं हमारा तो दे दो, हम तो एग्जाम दे दिए। अब Mumbai University बोलेगा अच्छा मैं इसके 3 सब्जेक्ट का रिजल्ट पहले बना देता हूं, एक सब्जेक्ट बाद में देगा, उसका रिजल्ट बाद में बना देता हूं। Mumbai University के पास इतना टाइम है ना दोस्तों जो अलग-अलग रिजल्ट बनाएगा। अब भाई हमारे पास कुछ ऐसे भी स्टूडेंट हैं जो ज्यादा दिमाग लगाएंगे और वो क्या बोलेंगे पता है, सुन लो क्या बोलेंगे। वैसे जितने भी स्टूडेंट है अभी उनके दिमाग में और एक सवाल आएगा, बोलेंगे सर जिन्होंने ऑल सब्जेक्ट का एग्जाम दे दिया है उनका रिजल्ट पहले लगा दिया जाए, जिन स्टूडेंट को अब्सेंट थे उन्होंने एग्जाम नहीं दिया है उनका रिजल्ट बाद में लगाना, राइट। आपके दिमाग में यह भी बात आएगा। अब मैं एक चीज आपसे पूछ रहा हूं कि ये जितने भी स्टूडेंट है ए बी सी, अब मैं आपसे पूछ रहा हूं आप भी एमकॉम के स्टूडेंट हो, ये भी एमकॉम का स्टूडेंट है, आपने भी सेम डेट पे एडमिशन लिया, इसने भी सेम डेट पे एडमिशन लिया, आपने भी सेम दिन पे एग्जाम दिया, इसने भी सेम डे पे एग्जाम दिया, बस आपने 4 सब्जेक्ट का एग्जाम दिया, इसने 3 सब्जेक्ट का दिया, एक का नहीं दे पाया क्योंकि टेक्नोलॉजी साइक्लोन का प्रॉब्लम था, ये सब प्रॉब्लम था। तब मुझे बताओ ना इसकी गलती है क्या? नहीं है, ठीक है। आप लोगों का रिजल्ट Mumbai University दे देता है, इसका नहीं देता है, तो Mumbai University ने इसके साथ पार्शलिटी किया कि नहीं किया? दूसरी चीज, चलो पार्शलिटी नहीं भी किया तो मेरे को एक चीज बताना कि इतने स्टूडेंट का रिजल्ट पहले निकाल देगा, ऐसे भी स्टूडेंट काफी ज्यादा होंगे, इसका स्टूडेंट बाद में निकालेगा तो यूनिवर्सिटी के पास सिर्फ यही काम धंधा बच गया है क्या? उनके पास सेमेस्टर पैटर्न के स्टूडेंट का एडमिशन चालू कर दिए, सेमेस्टर पैटर्न और इन सिक्स जून वालों का एग्जाम का टाइम टेबल देना है, न्यू एडमिशन डेट डिसाइड करना है। अरे भाई Mumbai University के पास काफी काम है, वो दस बार रिजल्ट नहीं बनाएगा दोस्तों। जो बनाएगा रिजल्ट एक साथ बनाएगा। कहने का मतलब जिन्होंने 10 जून से एग्जाम दिया था और आने वाला एग्जाम जो 6 जुलाई से है, सभी स्टूडेंट का रिजल्ट साथ में निकलेगा। अब आता है कि सर कौन से डेट पे रिजल्ट हमारा दिया जाएगा, इंपॉर्टेंट बात है। तो आपको बहुत अच्छे से पता होगा Mumbai University ने कहा है कि आपके एग्जाम के वन मंथ मतलब 30 दिन के बाद आप लोगों का रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा, जिसके रिलेटेड मैंने ऑलरेडी पहले ही वीडियो बनाया है। कहने का मतलब है कि यार दोस्तों ये 6 जून से एग्जाम चालू होगा तो मैं भी कि 15 जून तक भी इसमें छुट्टी हो ना हो एक अलग बात है। अभी तक इसका न्यूज नहीं आया, टाइम टेबल नहीं आया, ये मेरे एक्सपीरियंस बेस पे बता रहा हूं। लेकिन जो मैंने कल न्यूज दिया था वो मैंने Mumbai University से निकाल के ही न्यूज दिया था, ठीक है। अब अभी मैं बता रहा हूं, वो भी बता रहा हूं। अब दोस्तों जो इसका रिजल्ट आएगा 15 जुलाई तक का एग्जाम चलेगा, तो आपका रिजल्ट 15 अगस्त के बाद ही आएगा, उसके पहले नहीं आएगा दोस्तों, ठीक है। कहने का मतलब है कि सेकेंड वीक ऑफ अगस्त के बाद ही रिजल्ट आएगा, उसके पहले नहीं आएगा। सर रॉन्ग न्यूज है, सर गलत न्यूज है, सही न्यूज दे दो ना। तो भाई मैं अभी भी बोलता हूं, जाओ जाओ Mumbai University जाओ, आइडियल जाओ, ठीक है, और उनसे क्वेरी पूछो कि सर हमारा रिजल्ट कब आएगा, और उन्होंने अगर यही आंसर दिया ना, तब आके मेरे इस वीडियो पे कमेंट करना कि सूरज सर आप सही थे या गलत थे, ठीक है दोस्तों। वो एक ही चीज बोलेंगे कि आपके रिजल्ट आने में अभी टाइम है, जल्दी नहीं आने वाला है, जब तक ये 6 जुलाई के स्टूडेंट का एग्जाम ना हो जाए। दोस्तों यही आंसर आप लोगों को मिलेगा, कुछ अलग आंसर नहीं मिलेगा, ठीक है। अब दोस्तों मैंने I hope कि जितने भी कमेंट आए थे सभी के कमेंट के रिप्लाई दे दिए हैं। कहने का मतलब है क्या है कमेंट वो भी देख लेते, एक मिनट, कमेंट जो आया था वो भी देख लेते, एक मिनट इसको मैं हटा देता हूं पहले, ठीक है। अब कमेंट, कमेंट पे देख लेते कि कमेंट मुझे क्या क्या आया था। तो ये जो गलत जो बोलने वाले लोग थे दो जन, उनको मैंने बता दिया कि ये न्यूज गलत है कि सही है। अभी भी आपको गलत लग रहा है तो भाई आपके एक ही चीज कहूंगा यूनिवर्सिटी जाके आ जाइए अगर आप में दम है, और यूनिवर्सिटी से पता कर लीजिए, आपको पता चल जाएगा कि न्यूज़ गलत है कि सही है। और सूरज सर जो न्यूज़ देता है कुछ भी वीडियो बनाने के लिए नहीं बनाता है, सही न्यूज़ देता है। दूसरी बात कि जिन्होंने कहा है कि भाई एमकॉम पार्ट, मैं इनको गलत, शाहिद को नहीं बोल रहा हूँ, जो ऊपर के दो जन थे उनको बोल रहा हूँ, ठीक है। शाहिद और इन्होंने जो क्वेरी पूछा है कि भाई हमारा रिजल्ट कब तक आने वाला है, क्या है, तो दोस्तों बता दूं कि रिजल्ट मैंने आपको बता दिया, आने वाला है, जल्द से जल्द आने वाला है। और एडमिशन दोस्तों आप लोगों का टाइम है, वेट कीजिए भाई, अभी तो आपने एग्जाम देके फ्री हुए हो, तो एडमिशन डेफिनेटली थोड़े टाइम के बाद ही चालू होगा और आपका एग्जाम आने वाले एक साल के, मतलब ये साल में नहीं होगा, आने वाले साल में होगा दोस्तों, क्योंकि अभी तो आपने एग्जाम दिया हुआ है। तो आप अभी सोचोगे कि यार एडमिशन लेके अभी फिर से एग्जाम दे दूं, तो ऐसा नहीं होने वाला है। आने वाले टाइम में आपका एग्जाम होगा, उसका डेट अनाउंस किया जाएगा, उस समय एग्जाम होगा। हर एक डिटेल वीडियो आपको मिल जाएगा मेरे चैनल पे यार, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना ना भूलिए। सभी को एक ही चीज बोलूंगा, वीडियो अच्छा नहीं लगे तो डिसलाइक करिए, मुझे पता तो चले कितने को पसंद आ रहा है कितने को नहीं पसंद आ रहा है, ठीक है। तो कहने का मतलब आप लोगों का यही है कि दोस्तों जिनको लग रहा है कि यार हमारा एडमिशन चालू होना चाहिए, हर एक चीज वो यूनिवर्सिटी करेगा, कोई भी साल खराब होने वाला नहीं, आप बेफिक्र रहिए, ठीक है। थोड़ा डिले हो चुका है कोविड नाइन्टीन के वजह से, हर एक चीज आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा, थोड़ा वेट कीजिए। और अगर आपने अब भी एग्जाम दिया तो आपका जो एग्जाम अब होगा वो आने वाले जून जुलाई में होगा, अभी नहीं होगा, ठीक है। कि अभी जो नवंबर दिसंबर में जो एग्जाम होने वाले हैं, दिसंबर जनवरी में, उसमें आप नहीं आओगे, आप आने वाले एग्जाम में आओगे। जो स्टूडेंट ने पहले से एडमिशन लेके रखा है ये उनके लिए अभी एग्जाम होने वाला है। तो I hope दोस्तों कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो भाई फिर से मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। I think कि आप लोगों के मैंने प्रॉब्लम को सॉल्व किया होगा। चलिए दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।